हम कह सकते हैं कि जो शराब बंदी जो है केवल कागज उपर है और जहरीली शराब से लगबग तीस से ज़ादा लोग जो है उनकी मिर्ति हुई है और कई दर्जनों भर लोगों ने अपनी आँखों की रोशनी खुई है इतनी बड़ी घटना हुई है और मानि मुख्वंति जीने अब तक कोई भी सन्वेदना प्रकट जो है पीरितों के लिए अब तक नहीं किया है और लगतार ये घटनाएं हो रही है बिहार में कहा जाता कि शराब बंदी है लेकिन हर जगह शराब जो है उपलब है ये सत्ता में बैठे लोग माफिया अधिकारी ये सब कंट्रोल कर रहे हैं बिहार में जिस प्रकार से लगतार यासी घटनाएं बर रही हैं शराब उपलब हो रहे हैं ये पूरी तरीके से फेल है और सत्ता संद्रक्षन अपराद जो है ये किया जा रहा है लोग मड़े नहीं हैं बलकि हम कह सकते हैं उनकी हट्त्या की गई और जिस प्रकार से कोई भी पददिकारी ये बड़ा अधिकारी किसी पर भी अब तक कोई कारवाई नहीं की गई है तो इसमें सकता में जो लोग बैठे हैं उन लोगों को जवाब देना चाहिए कि किस प्रकार का ये शराब बंदी चल रहा है ये क्या खेल चल रहा है गरीब जो है वो मारे जा रहे हैं गरीब वो पर मुकदमा होता है लेकिन शराब जो सप्लाई होता है जहां से आता है उन लोगों को छुआ तक नहीं जाता है और जिनके संदक्षन में शराब आ रहा है कई जगे तो जन्तादल युनाइटेड के कारेकरता जो है पकड़ेगे है कि किस प्रकार से ये लोग जो है शराब की ब्लैक में स्मगलिंग कराते हैं और बिक्वारे का काम कराते हैं होम डिलिवरी कराते हैं लेकिन अभी अभी दुख की बात है कि हमारे बिहार के लोग गरीब लोग मरने जा रहे हैं और सरकार जो है अफसोस तक भी ने करते हैं शराब आ रहा है बंड रहा है तब ही तो ये घटनाएं होनी है अगर शराब आता नहीं शराब बनाएं नहीं जाते नकी शराब देशी शराब तो ये घटनाएं नहीं होती और आप सब लोगों को पता है कि किस प्रकार से आप सब पतरकार है, सब लोग जानते है इस सीजो को, कि बड़ा इजली जो है शराप उपलब यहाँ बिहाल में कहीं भी उपलब हो जाता है, जब आपको हम लोगों को पता है उपलब दोता है तो क्या थानों में पुलिस को नहीं पता है कि कहां से कैसे उपलब दो रहा है सब कुछ पता है केवल ये खेल जो है रस्टचार का है केवल पैसों का खेल चल रहा है और लोग जो है मारे जाना है तो एक बहुती दुखद घटना है लगतार ऐसी घटना हो रही है और मुख्यमंति जो है अब तक जो है खामोश है जिनकी लापरवाई हो और साथी साथ जो भी लोग इसमें सनलिप्त है उन पर भी कड़ी करवाई होगी और यही कारन है कि लगतार इस चीज को अगर मानी मु प्रियान लिया गया है और अभी जो गिरफ्तारी भी होनी होगी तो निश्यत उप्तों सो गिरफ्तार करकर पूरी कड़ी करवाई की जाएगी यह सुनिश्यत क्या सकाने है